Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे डबल फिलर्स के कुछ क्वेश्चंस, और ये रियल क्वेश्चंस हैं। ये क्वेश्चंस पूछे गए थे IBPS clerk pre exam में 15 दिसंबर 2018 को। ये clerk एग्जाम के क्वेश्चंस हैं, लेकिन इस तरह के क्वेश्चंस बैंक PO एग्जाम में, आरआरबी में, आरबीआई में, इस तरह के एग्जाम्स में भी इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इस तरह के क्वेश्चंस इंश्योरेंस एग्जाम्स जो होते हैं उसमें भी पूछे जाते हैं। तो इन क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे और इस पर्टिकुलर वीडियो क्लास में मैं आपको बताऊंगा कि सही अप्रोच आपकी क्या होनी चाहिए इन क्वेश्चंस को करने की, ताकि आप कम से कम टाइम में एक्यूरेसी के साथ इन क्वेश्चंस को कर सकें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सेंटेंस दिया है और इसमें दो फिलर्स दिए हैं, एक यहाँ पर ब्लैंक दिया है और एक यहाँ पर ब्लैंक दिया है। ये नीचे पांच ऑप्शन दिए हैं, इनमें से कोई भी एक इसमें आंसर होगा आपका। तो इस सेंटेंस में जो फिलर्स आपको फिल करने हैं वो इस तरह के होने चाहिए कि सेंटेंस आपका जो बने वो मीनिंगफुल हो और कॉन्टेक्स्ट भी वहां पर सही निकले। तो इस तरह के क्वेश्चंस को करने का सही तरीका है कि कीवर्ड्स से आप सही करें और common sense common sense approach को अप्लाई करें, लॉजिक को अप्लाई करें। अब देखिए किस तरीके से लॉजिक को अप्लाई करना है, किस तरीके से कीवर्ड्स को पकड़ना है, ये मैं आपको बताऊंगा इस इन, इन, इन सेंटेंसेस को आ, इन इन सेंटेंसेस को सही करके और डिस्कस करके मैं बताऊंगा आपको किस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। देखिए, Gopal was frustrated with Sundar who could not, मतलब गोपाल यहां पर सुंदर से फ्रस्ट्रेटेड है यानी परेशान है। अब गोपाल और सुंदर कोई भी दो आ, कोई भी दो रिलेशन में हो सकते हैं, बड़ा भाई छोटा भाई हो सकते हैं, फादर और सन हो सकते हैं, या फ्रेंड्स हो सकते हैं, ठीक है। तो गोपाल जो है वो सुंदर से परेशान था। क्यों परेशान था उसका रीजन यहां पर आपको बताना पड़ेगा। ये एक लॉजिक है, ठीक है। सुंदर या तो कोई टारगेट अचीव नहीं कर पा रहा, या उसका कहना नहीं मान रहा, या कोई काम नहीं कर रहा, कुछ भी हो सकता है। तो यहां पर एक ऐसा वर्ड आपको चाहिए जो ये बताए कि सुंदर इस काम को नहीं कर पा रहा है। अब देखिए अब देखिए आपको दूसरा लॉजिक यहां पर पकड़ना है, Sundar who could not himself to. अब देखिए ये जो प्रपोजिशंस होते हैं, छोटे छोटे ये प्रपोजिशन होते हैं, ये कीवर्ड्स का और लिंकिंग वर्ड्स का काम करते हैं। अब यहां पर आप एक ऐसा वर्ड देख सकते हैं जो इस टू के साथ नेचुरली मिक्स हो जाए। अब टू के साथ कौन सा वर्ड यहां पर आ सकता है, क्या इनकरेज आ सकता है? यदि आप इनकरेज यहां पर लगाते हैं तो who could not encourage him to, who could not encourage himself to to a deadline. Normally हम इनकरेज वर्ड को डेडलाइन के रेफरेंस में यूज नहीं करते, ठीक है। इनकलकेट वर्ड का मतलब होता है किसी हैबिट को डेवलप करना, कॉपरेट मतलब सहयोग करना, कमिट, कमिट हम करते हैं किसी टास्क के प्रति, किसी डेडलाइन के प्रति हम अपने आप को कमिट करते हैं कि हमें इसको अचीव करना है। और कमिट के साथ टू जो प्रपोजिशन है वो भी नेचुरली लगता है। तो यहां पर आपकी जो नेचुरल चॉइस होगी वो क्या होगी, commit. Who could not commit. अब देखिए could not, अब यहां पर थोड़ा सा ग्रामर के हिसाब से देख लेते हैं। Could not के बाद यहां पर केबल और केबल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आ सकती है।
तो कमिट जो वर्ड है ये टू इससे भी जुड़ रहा है, टू प्रपोजिशन से। कुड नॉट के साथ वर्ब फॉर्म आनी चाहिए तो वर्ड फॉर्म के पैरामीटर पर भी सही है और कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से भी सही है। यानी इस वर्ड को मैंने तीन पैरामीटर्स पर चेक कर लिया कि यहां पर केवल और केवल कमिट ही आ सकता है। अब देखिए, चूंकि ये वीडियो क्लास है, यहां पर मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो इसलिए इसको मैं काफी डिटेल में बता रहा हूं। लेकिन यदि इन लॉजिक्स को यदि आप अप्लाई करते हैं रियल एग्जाम में या टेस्ट सीरीज देते समय, तो विद इन सेकेंड्स, चार से पांच सेकेंड में आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। मतलब एक क्वेश्चन को आप चार या पांच सेकेंड में सॉल्व कर पाएंगे। जबकि प्री एग्जाम में आपको टाइम जो मिलता है एक क्वेश्चन का, वो मिलता है चालीस सेकेंड। मेंस एग्जाम में इससे भी ज्यादा मिलता है। तो आप सोच सकते हैं कि एक तरफ आपको चालीस सेकंड का टाइम मिल रहा है और आपका, आपके अंदर जो स्किल है, आपके अंदर जो एबिलिटी है, वो चार या पांच सेकंड में करने की है। तो आप सोचिए कि कितना अच्छा आप स्कोर कर सकते हैं। अब देखिए, यहां पर चूंकि सारे पैरामीटर्स पर मैंने चेक कर लिया कि कमिट वर्ड ही आ सकता है, तो दूसरे वर्ड को मुझे देखने की जरूरत नहीं है। यह भी एक लॉजिक है और इससे आपका क्या होगा, टाइम बचेगा इससे आपका। देखिए, यहां पर ये दोनों ऑप्शन जो दिए हैं, ये, ये आपस में, आपस में मिक्स एंड मैच करके रखे गए हैं और दोनों ही ऑप्शन सही होंगे। इन ऑप्शंस में ऐसा नहीं हो सकता कि एक सही है या एक गलत है, ऐसा नहीं हो सकता। यदि कमिट यहां पर सही है तो उससे रिलेटेड परसिस्टेड अपने आप ही सही हो जाएगा। इसको आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। इसको आप तब चेक करेंगे जब जो फर्स्ट ऑप्शन है उसमें आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन है। ठीक है, ये क्या बता रहा हूं मैं आपको, ये बता रहा हूं मैं कि हाउ टू सेव टाइम, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट जो होता है वो बहुत क्रूशियल होता है। लेकिन यहां पर चूंकि ये वीडियो क्लास है, इसलिए यहां पर सेकंड ऑप्शन को भी हम पढ़ेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से इसमें परसिस्टेड वर्ड ही आ सकता है। देखिए, Gopal was frustrated with Sundar who could not commit himself to a deadline. वो गोपाल सुंदर से फ्रस्ट्रेटेड इसलिए था क्योंकि सुंदर अपने आप को कमिट नहीं कर पा रहा था एक डेडलाइन के अगेंस्ट। एक डेडलाइन, एक डेडलाइन तक किसी टारगेट को अचीव करने के लिए अपने आप को वो कमिट नहीं कर रहा था, इसलिए गोपाल सुंदर से फ्रस्ट्रेटेड था। ठीक है, लेकिन इसमें क्या दिया है आगे, यहां पर क्या दिया है, बट गोपाल, मतलब गोपाल, बट गोपाल, और यहां पर देखिए कीवर्ड फाइनली प्रीवेल्ड, लेकिन गोपाल आखिरी में जीत गया, या गोपाल आखिरी में, Gopal was able to convince Sundar, finally Gopal was able to convince Sundar, इसका यह मतलब हुआ फाइनली प्रीवेल्ड। अब प्रीवेल्ड के दो मतलब होते हैं, प्रीवेल्ड का मतलब जीत जाना या प्रीवेल्ड का मतलब किसी व्यक्ति को कन्विंस कर देना। तो फाइनली गोपाल ने सुंदर को कन्विंस कर दिया। कैसे कन्विंस कर दिया? जब उसने लगातार कोशिश की, जब उसने लगातार उसको कन्विंस किया। और लगातार कोशिश करने को हम क्या बोलते हैं? लगातार कोशिश करने बोलते हैं परसिस्ट। लेकिन चूंकि ये पास्ट टेंस है इसलिए यहां पर हम बोलेंगे परसिस्टेड। तो आपका जो आंसर होगा वो होगा फोर।
अब इस तरह के क्वेश्चंस को यदि इन लॉजिक्स को आप अप्लाई करते हैं तो चार से पांच सेकंड में इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, और वो भी एक्यूरेसी के साथ। अब यहां पर जिस तरीके से मैंने आपको इसको एक्सप्लेन किया है, यहां पर आप इस क्वेश्चन का जो आंसर है उसको आप प्रूव कर सकते हैं कि इसका आंसर कमिट या परसिस्टेड होगा, लेकिन क्यों होगा ये आप प्रूव कर सकते हैं। और यही सेम अप्रोच आपको मैथ्स में, रीजनिंग में, करंट अफेयर्स में अप्लाई करनी है कि आपको उस आंसर को, आप उस आंसर को जस्टिफाई कर सको, आप उस आंसर को प्रूव कर सको लॉजिक के साथ कि चूंकि इसका लॉजिक बोल रहा है इसलिए इसका आंसर यही होगा। तो ये स्किल आपको अपने अंदर डेवलप करनी है बैंकिंग एग्जाम यदि आप निकालना चाहते हैं तो, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा क्वेश्चन। अब हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन को भी मैं सेम लॉजिक से आपको अप्लाई करूं, आपको एक्सप्लेन करूंगा। देखिए कोअर्सन यहां पर एक वर्ड दिया है। कोअर्सन का मतलब होता है किसी व्यक्ति को मनाना, कन्विंस करना, फुसलाना, कई सारे वर्ड्स हैं इसके लिए। कोअर्सन यहां पर एक नाउन की तरह ये यूज हुआ है। Coercion sometimes leads to the, मतलब कोअर्सन की वजह से क्या होता है, लीड्स टू the. किसी वर्ब के आगे जब आप व्हाट लगाते हैं तो उसका आंसर हमेशा नाउन में आता है। जैसे I like, I like books, और इसका क्वेश्चन क्या होगा, I like what, I like books. तो व्हाट का आंसर जो आता है वो हमेशा नाउन आता है। यहां पर हम क्या बोल रहे हैं कि coercion sometimes lead to the, sometime lead to what. Coercion की वजह से ये होता है, लेकिन वो क्या होता है वो यहां पर आएगा, यानी यहां पर आपको नाउन चाहिए, ठीक है। जैसे, जैसे यदि मैं बोलूं सिंपल लैंग्वेज में कि hard work leads to success, hard work की वजह से सक्सेस मिलती है, ठीक है। तो सक्सेस क्या है, नाउन है। Hard work leads to what, hard work leads to success, तो सक्सेस क्या है, नाउन है। उसी तरीके से coercion sometime leads to what, coercion leads to this thing. तो यहां पर आपको एक नाउन चाहिए, ठीक है। अब एक ये लॉजिक लगाया आपने, अब एक लॉजिक आगे के वर्ड से आप देख सकते हैं कि यहां पर क्या लिखा हुआ है, short टर्म गोल्स। अब short टर्म गोल्स यानी छोटी, छोटे टाइम के जो गोल्स होते हैं, गोल्स को आप क्या करते हैं, क्या आप गोल्स को रियलाइज करते हैं, क्या आप गोल्स को एप्रिसिएशन करते हैं, क्या आप गोल को एकम्प्लिश करते हैं? यस, गोल्स को हम एकम्प्लिश करते हैं। और एकम्प्लिश के लिए जो दूसरा वर्ड है वो है अचीव। गोल्स को हम क्या करते हैं, अचीव करते हैं या एकम्प्लिश करते हैं। लेकिन अभी मैंने आपको क्या बताया था, अभी मैंने आपको बताया था कि यहां पर नाउन चाहिए, तो एकम्प्लिश और अचीव का नाउन फॉर्म क्या है? एकम्प्लिश तो वर्ब है, अचीव वर्ब है, तो वर्ब, इन वर्ब्स का नाउन फॉर्म क्या है? इन वर्ब्स का नाउन फॉर्म है अकम्प्लिशमेंट एंड अचीवमेंट, ठीक है। तो यहां पर अचीवमेंट या अकम्प्लिश में से एक कोई भी आ सकता है, क्योंकि दोनों वर्ड सही है इसलिए दोनों में से कोई एक आएगा, लेकिन वो एक कौन सा होगा उसके लिए हमें आगे वाला पार्ट पढ़ना पड़ेगा। But its drawbacks far its advantage.
हम यहाँ पर दो चीजों को कंपेयर कर रहे हैं कि कोअर्सन से हम short टर्म गोल को अचीव कर सकते हैं, लेकिन इसके जो ड्रॉबैक्स हैं, इसकी जो कमियाँ हैं, इसके जो डीमेरिट्स हैं, वो इसके एडवांटेज से ज्यादा हैं। ठीक है, यहाँ पर एक वर्ड आया है फार, फार मोर, फार के थ्रू हम कंपेयर करते हैं, इससे हमें पता पड़ गया कि यहाँ पर हम कंपेयर कर रहे हैं। तो इसके जो ड्रॉबैक्स हैं वो इसके एडवांटेज से ज्यादा हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हम ये बता रहे हैं कि ड्रॉबैक्स जो है वो ज्यादा है और एडवांटेज जो है वो कम है। ड्रॉबैक्स और एडवांटेज को हम तुलना कर रहे हैं या हम उनको वे कर रहे हैं या हम उनको तोल रहे हैं। ठीक है, तो तोलने के लिए या तुलना करने, करने के लिए सही वर्ड क्या है? सही वर्ड है आउटवे, यानी ड्रॉबैक जो है वो एडवांटेज को आउटवे कर जाता है, उसका वजन ज्यादा हो जाता है। तो यहाँ पर आउटवे भी सही वर्ड है। और आप देखिए दूसरे ऑप्शन में क्या दिया है, क्रम्बल। तो क्रम्बल का मतलब होता है टुकड़ों में टूट जाना, तो क्रम्बल यहाँ पर पूरे तरीके से आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट होगा, इसलिए आपका जो सही आंसर होगा वो होगा एकम्प्लिशमेंट एंड आउटवे, यानी थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा। ठीक है, अब देखिए ये वर्ड्स क्यों नहीं आएँगे। रियलाइजेशन हम क्या होता है, रियलाइजेशन क्या होता है, गोल्स के सेंस में नॉर्मली हम इसको you, use नहीं करते। जैसे चेक होता है, बैंक का जो चेक होता है, चेक रियलाइज हो गया मतलब इन कैश हो गया, ठीक है, तो उस सेंस में हम इसको यूज करते हैं। तो ये स्किल आपके अंदर आएगी पढ़ने से, जब आप रीडिंग करेंगे तो आपके अंदर एक स्किल आएगी कि, कि किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ड नेचुरली जाता है। ठीक है, तो इसके लिए आपको पढ़ना बहुत जरूरी है। परकोलेट क्या होता है? परकोलेट जैसे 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 स्पंज होता है, स्पंज में आपने स्पंज को आपने पानी में भिगो दिया तो धीमे धीमे पानी उसमें से नीचे निकलता रहता है। या कोई या कोई सरफेस है जिसमें जिसमें छोटे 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 छेद हैं, उसमें उसमें से पानी या गैस निकल रहा है, उसको हम बोलते हैं परकोलेट। फिल्टर उसको हम बोल सकते हैं। ठीक है, क्रम्बल का मतलब होता है टुकड़ों में टूट जाना किसी चीज का। मैग्नीफाई का मतलब होता है इनलार्ज, किसी चीज को बढ़ा के देखना, जैसे मैग्नीफाइंग ग्लास ग्लास होता है। आउटवे का मतलब होता है एक चीज एक चीज का जो अमाउंट है वो दूसरी चीज से ज्यादा है, ये होता है आउटवे। ठीक है, डेस्टिनेशन क्या होता है? डेस्टिनेशन, जैसे डेस्टिनेशन का मतलब होता है मंजिल, जिस मंजिल पर आप पहुँचना चाहते हैं, जैसे जर्नी में एक डेस्टिनेशन होता है। ठीक है, तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड हम देखते हैं, प्रोफेशनल्स फोकस there. यहां पर हम ये बोल रहे हैं कि प्रोफेशनल्स जो होते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, चार्टर्ड अकाउंटेंट, जो प्रोफेशनल्स होते हैं, फोकस there, वो फोकस करते हैं, लेकिन किस चीज को फोकस करते हैं वो यहां पर आएगी। क्या वो प्लानिंग को फोकस करते हैं? नहीं, प्लानिंग को हम फोकस नहीं करते, प्लानिंग तो हम बनाते हैं। लीडरशिप को क्या वो फोकस करते हैं? प्रोफेशनल फोकस देयर लीडरशिप, क्या वो अपनी लीडरशिप को फोकस करते हैं? ये कहना सही है या गलत है? ये गलत है।
ठीक है, क्या वो अपनी एबिलिटीज को फोकस करते हैं? नहीं। एबिलिटीज को हम क्या करते हैं? एबिलिटीज को हम यूज करते हैं, एबिलिटीज को हम टेस्ट करते हैं, एबिलिटीज को हम फोकस नहीं करते। हम एनर्जीज को फोकस करते हैं। हमारी जो मेंटल और फिजिकल एनर्जीज हैं उनको हम फोकस करते हैं। यानी फर्स्ट ऑप्शन में केवल एनर्जी ही आ सकता है, और जब मैं श्योर हूं कि यहां पर एनर्जी ही आ सकता है तो सेकंड ऑप्शन को देखने की जरूरत नहीं है। अब आप मेजर कर सकते हैं, काउंट कर सकते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर मैंने कितनी देर में निकाला, चार या पांच सेकंड में। एग्जाम में आपको मिलता है चालीस सेकंड का टाइम। दूसरा हम देख लेते हैं fulfilling their responsibility and achieving results not a particular image. Image से किस वर्ड का रिलेशन हो सकता है? इमेज को हम क्या करते हैं? इमेज को हम शोकेस करते हैं, इमेज को हम पोर्ट्रे करते हैं। इमेज इज पोर्ट्रेट, इमेज को दिखाया जाता है, उसको पोर्ट्रे किया जाता है। तो पोर्ट्रे वर्ड भी यहां पर सही है और एनर्जी वर्ड भी सही है। अब पोर्ट्रेइंग वर्ड सही सही क्यों है? इसमें हम आईएनजी क्यों लगा रहे हैं? इसमें हम आईएनजी इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि यहां पर लगा हुआ है प्रपोजिशन, और preposition is always followed by B I N G form of the verb. तो ये इसका लॉजिक है। तो I hope सारे लॉजिक्स आपको समझ में आए होंगे, और एग्जामिनर यही टेस्ट करता है, आपका लॉजिक चेक करता है, आपका इंग्लिश लैंग्वेज की एप्लीकेशन को चेक करता है। तो यहां पर आपका आंसर होगा फोर्थ। ठीक है, एक क्वेश्चन और देखते हैं, the of three pillars of sustainable development. यहां पर थ्री पिलर्स की बात हो रही है और यहां पर लगा हुआ है ऑफ। ऑफ से पहले यहां पर क्या पार्ट ऑफ स्पीच आना चाहिए? यहां पर आना चाहिए नाउन। जैसे यदि मैं बोलूं कि book of Ram, book of Ram, तो ऑफ से पहले मैंने क्या लगाया? नाउन लगाई है। यानी यहां पर ऑफ से पहले क्या आएगा? नाउन आएगी, यहां पर नाउन। ठीक है, और यहां पर देखिए क्या बोल रहे हैं हम, three pillars of sustainable development in public policy in a balanced measure. मतलब यहां पर किसी चीज को बैलेंस तरीके से यूज करने की बात हो रही है, लेकिन ये बैलेंस तरीके से इसको यूज करना क्या हो सकता है? डिफिकल्ट हो सकता है। अब डिफिकल्ट क्या है? एडजेक्टिव है। तो डिफिकल्ट क्या हो सकता है? ये डिफिकल्ट काम हो सकता है, डिफिकल्ट टास्क हो सकता है। तो टास्क से रिलेटेड यहां पर एक वर्ड आपको चाहिए, और टास्क से रिलेटेड जो सही वर्ड है वो है एक्सरसाइज। ये एक डिफिकल्ट एक्सरसाइज हो सकती है। और यहां पर चूंकि थ्री पिलर्स की बात हम कर रहे हैं तो थ्री पिलर्स को हम क्या करेंगे? सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए थ्री पिलर्स को हम क्या करेंगे? थ्री पिलर्स को हम इंटीग्रेट करेंगे, एक दूसरे में मिलाएंगे, उनको हम कलेक्ट नहीं करेंगे या उनको हम एसोसिएट नहीं करेंगे, उनको हम इंटीग्रेट करेंगे। तो इंटीग्रेशन एक नाउन फॉर्म है, मैंने अभी बताया था आपको कि यहां पर नाउन चाहिए, तो इंटीग्रेट का नाउन फॉर्म है इंटीग्रेशन।
तो यहाँ पर आ गया इंटीग्रेशन और यहाँ पर आ गया एक्सरसाइज, जो कि टास्क का इक्विवेलेंट है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा थर्ड। ये मैं आपको जो सॉल्व करवा रहा हूँ ये रियल क्वेश्चंस हैं, बैंकिंग के ये रियल क्वेश्चंस हैं। और आप देख सकते हैं कि लॉजिक की मदद से कितना प्रूवन तरीके से, कितना एक्यूरेसी के साथ इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हैं। एक क्वेश्चन और देखते हैं, the industrial, agriculture, commercial and public services. देखिए इतनी सारी सर्विसेज की बात हो रही है यहाँ पर, industrial, agricultural, commercial and public services, चार सर्विसेज की बात हो रही है। और यहां पर लिखा हुआ है a significant portion of electricity, मतलब इलेक्ट्रिसिटी का एक बहुत बड़ा पोर्शन, तो उसका हम क्या करेंगे? सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, उसका हम क्या कर सकते हैं? उसको या तो हम यूज कर सकते हैं। सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी का संबंध किससे हो सकता है? उसके यूज से हो सकता है, क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है industrial, agriculture, commercial and public service. तो पब्लिक सर्विस में, इंडस्ट्रियल में, एग्रीकल्चर में, कमर्शियल में एक बड़ा अमाउंट इलेक्ट्रिसिटी का क्या हो जाता है? खप जाता है, एग्जॉस्ट हो जाता है। ठीक है, तो यहां पर यूज, कंज्यूम या एग्जॉस्ट जैसे वर्ड आ सकते हैं। ठीक है, लेकिन हम इसको यूज, कंज्यूम या एग्जॉस्ट किस लिए करते हैं? यहां पर दिया है फॉर। ठीक है, तो चूंकि फॉर एक प्रपोजिशन है इसलिए यहां पर आएगा वर्ब की आईएनजी फॉर्म। और डिमांड के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? डिमांड और expectation. He could not meet my expectation, वो मेरी उम्मीदों पर खरा नहीं उतर पाया। He could he could not meet my demand, वो मेरी डिमांड को पूरा नहीं कर पाया। तो डिमांड के साथ मीट वर्ड जुड़ता है, डिमांड और एक्सपेक्टेशन के साथ मीट वर्ड जुड़ता है। और चूंकि यहां पर प्रपोजिशन लगा हुआ है इसलिए यहां पर मैं लगाऊंगा आईएनजी फॉर्म, तो इसलिए यहां पर मीटिंग वर्ड आएगा और फर्स्ट में कंज्यूम वर्ड आएगा, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी को हम यूज नहीं करते, उसको कंज्यूम करते हैं, तो कंज्यूम वहां पर ज्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड है, तो इसलिए सेकंड इसमें आपका आंसर होगा। आई होप आपको ये अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को किया जाता है। तो इस वीडियो क्लास में मैंने पांच क्वेश्चन ही लिए हैं, लेकिन डिटेल में मैंने एक्सप्लेन किया है। आपको कोई भी डाउट है, आपको कोई भी क्वेरी है तो इन नंबर्स पर आप मुझे कॉल कर सकते हैं और इन अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पर भी मुझे आप फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पर, ट्विटर पर, यहाँ पर सारे ये इनके लिंक्स दिए हैं, तो इन पर भी आप मुझे ज़रूर फॉलो करें और इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है और कोई भी कंफ्यूजन है तो इन नंबर्स पर आप मुझे कॉल कर सकते हैं। I hope you like the explanation of this video class and I hope this helps. तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.